गुड मॉर्निंग चुडरन वेलकम टू यॉर हिंदी क्लास बच्चो आज हम सीखेंगे चित्र पहचानों और मेल करो ठीक हैं? बच्चो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर चित्र बने हुए हैं ठीक हैं? और यहाँ पर तीन अक्षर के शब्द लिखे हुए हैं तो आपको क्या करना है? इन चित्र को सही शब्द से मेल करना है ठीक है? शुरू करें ओके तो देखिए हमारी फर्स्ट चित्र कौन सा बना है? मटर क्या बना है यहाँ पर? मटर तो बताईए बच्चों यहाँ पर मटर कहां लिखा है? देखिए कलश फसल कमल मटर मटर देखिए यहाँ पर क्या लिखा है? मटर तो मटर के चित्र के आगे कौन सा नमबर डला है? कौन सा नमबर लिखा हुआ है बच्चों? तो आप यहाँ पर क्या रिखेंगे? ओके? नमबर टू नमबर टू पर कौन सा चित्र बना हुआ है बच्चो? कलम तो पताए कलम कहा लिखा है? मतर कलाश फसल कमाल कमल माटर मतर माहल महल बतक कलम अब बताए कलम के चित्र के आगे कौन सा नमबर लिखा है? तो हम यहाँ पर लिखेंगे टू ओके? नमबर ट्री नमबर ट्री में कौन सा चित्र बना है बच्चो? बतक तो बताए बतक का लिखा है देखे बतक बतक तो बतक चित्र के आगे क्या नमबर लिखा है बच्चो यहाँ पर? तो हम यहाँ पर लिखेंगे त्री नमबर फोर कौन सा चित्र बना है बच्चो? सडक तो बताए बच्चो सडक कहा लिखा है? यह देखें सडक सडक त्री चित्र के आगे क्या नमबर लिखा है बच्चो? चित्र के सामने नंबर कौन सा लिखा है फोर तो हम यहाँ पर लिखेंगे नंबर फोर नंबर फाइफ नंबर फाइफ में कौन सा चित्र बना है कमल कौन सा चित्र बना है बच्चो कमल तो बताएए कमल कहा लिखा है कलश फसल कमल कमल तो बताएए यहां पर हम कौन सा नमबर लिखेंगे, फाइव, वेरी गुड, नमबर सिक्स, नमबर सिक्स में कौन सा चितर बना है बचों, कलश, कौन सा चितर बना है, कलश, तो बताएव कलश कहां लिखा है, यह देखे, कलश, कलश, और यहां पर हम नमबर लिखेंगे, 6 नमबर 7 कौन सा चितर बना है बच्चों यहाँ पर नमबर 7 में महल ठीक है तो बताईए महल कहां लिखा है यह देखिए माहल महल और महल के चितर के आगे क्या नमबर लिखा है बच्चों 7 तो हम यहाँ पर लिखेंगे नमबर 7 नमबर 8 कौन सा चितर बना है बच्चों फसल तो बताईए फसल कहा लिखा है यह देखिए फसल फसल तो इसके आगे नमबर लिखेंगे हम 8 ओके बच्चों एक बार फिर हमी से दोहर आएंगे नमबर 1 मटर तो यहाँ पर लिखा है मटर मटर और इसके आगे हमने नमबर वन लिख दिया है क्योंकि यहाँ पर भी नमबर वन है नमबर टू कौन सा चितर बना है कलम तो बताए कलम कहा लिखा है कलम कलम और इसके सामने हमने क्या लिखा है नमबर टू नमबर थ्री में कौन सा चितर बना है बच्चो बतक तो बताईए बतक कहा लिखा है बतक बतक और बतक के आगे हमने नमबर थ्री लिख दिया है नमबर फोर कौन सा चितर बना है बच्चो सड़क तो बताईए सड़क कहा लिखा है ये देखे सडक सडक और सडक के सामने हमने number four लिख दिया है ठीक है number five चित्र पहचानिए बच्छो कमल तो बताएं कमल कहा लिखा है ये देखिए कमल और कमल के आगे हमने number five लिखा है ठीक है number six number six में कौन सा चित्र बना है बच्छो कलश तो बताएए कलश कहां लिखा है यह देखिए कलश कलश और यहाँ पर नमबर सिक्स तो हमने यहाँ पर नमबर सिक्स लिख दिया है नमबर सेवन महल अब बताएए महल कहां लिखा है यह देखिए माहला महल और महल महल के चित्र के आगे हमने देखी यहाँ पर नमबर 7 लिखा है तो यहाँ पर भी same number 7 ही लिखेंगे, ओके number 8 फसल, तो पताएए फसल कहा लिखा है बच्चों, यह देखें फसल, फसल और यहाँ पर number 8, तो इसके सामने भी हम number 8 ही लिखेंगे ओके so children so children do this assignment in notebook number 4